नमस्कार, ये बारहवीं गणित देख लीजिए, प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन चल रहा है, समाकलन गणित। तो ये दो सवाल है, log x बटे x और दूसरा है साइन log x बटे x। बहुत ही आसानी से हल करेंगे। यहाँ पर देखिए कि किसके बराबर हम मानेंगे। पहले हल लिख लीजिए, हल हल एस आई बराबर की आई बराबर समाकलन log x बटे x dx। अब यहाँ पर देखिए कि हम किसके बराबर माने और प्रतिस्थापित करें, किसके बराबर क्या माने। जैसे यहाँ पर t ही मानते हैं, माना t मान माना log x बराबर t, ये log x बराबर t। अब अब करना क्या रहता है कि इसका भी अवकलन कीजिए और इसका भी, दोनों ओर का अवकलन। हमने पिछला वीडियो में अवकलन वाला देख लीजिएगा, इसका log x का एक बटे x dx होता है, तो लिख लीजिए एक बटे x dx। अब इसका क्या होता है, इसका क्या होगा, dt होगा, d जुड़ जाएगा dt। अब इस क्वेश्चन को देखिए, सवाल को देखिए, यहाँ पर log x बराबर बराबर t मानेंगे तो यहाँ पर एक बटे x dx बचा, तो एक बटे x dx बराबर dt लिख देंगे। देख लीजिए बराबर समाकलन log x बराबर t, t हमने माना माना है, t लिख लीजिए, और बचा एक बटे x dx बराबर dt। अब dt लिख दीजिए, इजी dt, इस तरह से आसानी से लिख सकते हैं। ये dt हो गया। अब इसका समाकलन कीजिए, इसका समाकलन हम जानते हैं यहाँ कुछ नहीं है, तो यहाँ पर एक है, तो एक धन एक बराबर दो होगा, और नीचे भी होता है एक धन एक, तो इसी तरह यहाँ पर कर दीजिए बराबर t एक धन एक यानी कि दो, नीचे एक धन एक यानी दो, और ये इस तरह से इतना इसका समाकलन हो गया। अब इसको लिख सकते हैं आप एक बटे दो टी वर्ग, इस तरह से। अब टी का मान रख दीजिए तो बराबर एक बटे दो को इस तरह से कीजिए, एक बटे दो और कोष्टक में लिख दीजिए टी का मान log x यहाँ पर माने हैं ना, इसको यहाँ पर रख दीजिए, ये टी का मान log x इतना, log x का वर्ग कर दीजिए, वर्ग है, प्लस सी कर सकते हैं। इस तरह से आसानी से हल कर सकते हैं, इजी तरीका से।
और अगला सवाल को देख लीजिए। अगला सवाल है यहाँ पर, ये देख लीजिए, यहाँ पर अगला सवाल साइन लॉग एक्स बटे एक्स, तो यहाँ पर भी आई बराबर लिख लीजिए, हल यहाँ से ले, ले लीजिए हल, आई बराबर, आई बराबर साइन समाकलन साइन लॉग एक्स बटे एक्स डी एक्स। यहाँ पर भी ये लॉग एक्स बराबर टी मान लीजिए, माना, माना लॉग एक्स बराबर टी। अब दोनों ओर अवकलन कर दीजिए, इसका इसका, ये जैसे एक बटे एक्स डी एक्स बराबर डी टी होगा, एक बटे एक्स डी एक्स बराबर डी टी। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन में इस मान को रख दीजिए, बराबर समाकलन साइन टी, और देख लीजिए यहाँ पर भी एक बटे एक्स डी एक्स बचा तो डी टी लिख दीजिए, डी टी, ये हो गया। आराम से इस तरह से बन सकता है। अब इसका समाकलन कीजिए, बराबर साइन का क्या होता है, माइनस कॉस, सॉरी इसको मत लिखिए, सॉरी माइनस कॉस टी होगा, माइनस कॉस टी होगा, टी का मान को रख दीजिए तो बराबर माइनस कॉस टी का मान क्या माने हैं, लॉग एक्स, लिख दीजिए लॉग एक्स आसानी से, लॉग एक्स प्लस सी कर सकते हैं। इस तरह से आसानी से हल कर सकते हैं। और एक देखना है, वो देखना चाहते हो देख लीजिए, ये तीसरा क्वेश्चन, एक्स साइन एक्स वर्ग, इस तरह से एक सवाल है, तो इसका भी हल, हल लिख लीजिए, समाकलन एक्स साइन एक्स वर्ग डी एक्स, इस तरह से। अब यहाँ पर भी मान लीजिए हम किसके बराबर माने, यहाँ पर ये एक्स वर्ग बराबर टी मान लीजिए, माना, माना एक्स वर्ग बराबर टी। अब ये दोनों ओर समाकलन कर दीजिए, इसका होता है टू एक्स डी एक्स, अब टी यहाँ पर डी टी होगा, इसका अवकलन, सॉरी अवकलन, इसका अवकलन डी टी होगा। अवकलन वाला देख लीजिएगा पिछला वीडियो, अब यहाँ पर x dx, इसी को हल कीजिए, x dx, x dx बराबर ये dt बटे ये दो नीचे आ जाता है, ये दो होगा इस तरह से। अब मान को रख दीजिए यहाँ पर, बराबर समाकलन साइन, साइन बचा और x यहाँ पर देख लीजिए, देख लीजिए x dx बराबर हमने dt माना है, तो साइन ए टी एक्स वर्ग का टी और x dx बराबर dt, x dx बराबर dt। यहाँ पर ध्यान रखना पड़, ध्यान रखिएगा, ये कहाँ गया न, नहीं ऐसा x dx बराबर dt, ठीक, x dx बराबर dt बटे दो है, सॉरी dt बटे दो, इस तरह से x dx बराबर dt बटे दो यहाँ लिखा गया है। अब एक बटे दो को बाहर कर दीजिए समाकलन करके, जैसे इस तरह से डायरेक्ट कर लेते हैं, या तो पहले बाहर कर लीजिए, एक बटे दो समाकलन साइन टी डी टी इस प्रकार से। अब इसका समाकलन क्या होता है, माइनस कोस टी होगा, तो एक बटे दो, एक बटे दो माइनस माइनस कॉस टी, बहुत ही इजी है। अब टी का मान रख दीजिए, बराबर माइनस को बाहर कर दीजिए, माइनस एक बटे दो, माइनस एक बटे दो और कॉस टी का मान लॉग ए एक्स वर्ग रखे हैं, सॉरी एक्स वर्ग प्लस सी कर सकते हैं। इस तरह से बहुत ही आसानी से बनता है। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।